नमस्कार दर्श को दखे मका करा दूाची तो चलिए सबसे पहले करते हैं गुरुजी का स्वागत। है जो दिखाई पड़ा मुह में डालने की करते हैं और पेट में जाके जाम लग जाता है पेट साथ में उता है जो गैस गुदा के रास्ते बाहर निकनियों दमाग में जाकर रुक जाती है जब दमाग में गैस रुकते है या तो इससे दोरे पढ़ने सुरू होते है या फिर इ उल्टी सीदी बाते करना सुन कर दिता है, जिसको कहते हैं कि इसका दमा खराब हो गया है। मेडिकल सैंस इनको बिजली के जटके भी लगाती है, परांतु उससे ये रोग दूर नहीं होता है। स्वास्त बिचार में इस रोग के मानसीक रोग के रोगी हर मीने डेर से दोस्तों आते हैं। किसी का पंदरा दिन लाज होता है, किसी का एक मीना, किसी का देर मीना, इस से ज्यादा आज तक किसी भी मानसीक रोगी का लाज भी करना पाए। क्योंकि मेरे आसन में यो द्वाईएं हैं ये जड़ी बूटी हैं पेड़ पौधों के पत्ते फूल चाल और फाल इन में हर रोग को काटने की इतनी किशमता है कि जैसे पकवी फसल को किसान खेट से काट के खेट को खाली कर देता है ऐसे शरीर से हर एक रोग जड़ से काट जड़ता है मानसी को रोगी को कभी भी ठोस खाना ने देना तर्ल खाना देना चाहे आप किसी तर्ल चीज में उसको मसल के दें सुछ जैसा पीना पड़े चाहे आप उसको दल्या या खिच्डी मलाइम दें और इसके साथ साथ पेट साप करने के लिए तिरफले चूलन का प्रियोग करने प्रांथ तिरफले चूलन का प्रियोग इस प्रकार करना के हर्ड 10 ग्राम है तो भीड़ा उसमें 20 ग्राम लाना आमला उसमें 40 ग्राम लाना जी यानि हर्ड से दूगना भीड़ा भीड़े से दूगना आमला फिर इसके बीच में 20-20 ग्राम में गुलाब स्तावर, अस्वगंदा, ब्रमी, बाच, इस सारी चीजिए कूठ के पीश के कप्प्र छान कर, अब इस चूर्ण का एक चंप सुवा, एक चंप साम को चाहे गाय के दूर से दें, चाहे गर्म पानी से दें, इसके लेने से समर्म सकती तो दिन दूगने, राते चोगनी बढ़ और पेट ऐसे साफ होता है, जैसे सिर्का बोजा पहल के सरीर को रात मिलती है, ऐसे प्रेशन में पेट साफ होती है, जी गुरूजी डिप्रेशन को लेकर उनकी उपायों को लेकर चर्चा आगी भी हम जरूर जारे रखेंगे लेकिन यहां कॉलर चोड़ के इन से बात कर ल और दूसरा मेरे सिर पे दाने निकले हुए बार बार आ जाते हैं, जी जग नाब भी अपनी जगा से हट जाए तो आप जितने मर्जी यतन करें और सुवाजो खाली पानी पीते हैं इसे रोग दिन दूबने राते चौगनी बढ़ता है, यदि इस रोग से मेसा के लिए को अपने नाब करता हैं, उसमें जो भी आपको पैर के तल्व से सिर के बाल तक का रोग मिलेगा, सब दूऊजी यदि आप नियम से दूखाते हैं, पीने वाली प्यते हैं, जो तेल माल्स का दिये जाता हैं, उसको करते हैं, तो जिस दिन आप आएंगे उसी दिन आपको कम से कम 15-20% रहा मिल जाएगा और उसके बाद आपको हमेशा हर रोज चार बज पेट का अलार्म लगेगा और एकदम पेट साफ होगा और इसमें बंदी विलेटन आएगा इसमें दस्त नहीं लगते आज मुझे इस बात की खुशी है कि मेरे पास पूरे संसार से रोगी आ रहे आश्रम में जिस दिन आकर द्वाई खाते हैं उसी दिन को किसी को 10 परसेंट किसी को 15 किसी को 20 और किसी को 50 परसेंट भी ना मिल रहा है किसी को मिहना द्वाई खाने पड़ते हैं किसी को तो मिहना से फाल तो किसी को द्वाई निकाने पड़ती है और 15 दिन की दौाई एक ब सुन करना है अर्योवेद नहीं आज मैं पूरे संसार को चैलेंज किया था कि आपने कि आपने बीजिन से ठीक नहीं है आप कोई भी द्वाई देनी है तो वो दो जिससे रोग कटे रोग दुआने से लाब नहीं है जिसकी उमर 100 साल है वो जाके 40 साल में मर रहा है यह आपकी अलोपैथिक द्वाईयों की देना क्यूंके इसमें कोबरे साम का जायर मरे वो जानगों का चूरा और केमिकला यह सिर्फ उसको सुन करने के लिए रोग आटने गानी है इससे चटी किस्व के रोग और पैदा हो जाते है जी आज जो कैंसर फैलता जा रहा है किड़नी फेल हो गए इन से बात करते हैं हलो जी नमस्कार अपना नाम बताईये कहां से बात कर रहे हैं मैं रतन गुर्णा व्यावर पर प्रशन कीजिए गुरु जी सुन रहे है आपको गुरु जी मेरी वाइक को अधिक लंज के लंज की तॉल्ण के अंदर को ए शुकड़ा मैं देखो मेरी बात सुनो बढ़ीगा और से सुनना इस बामारी का नाम है हमारी भासा में ब्रोकाइस है बच्वर में जब किसी का खसरा बिगड़ जाया या नमोनिया बिगड़ जाया तो ये बामारी पैदा होती है इसका पूरे संसार में आरियोवेद में वनानी में होमोपैथिर म यहां पें विलाजनी है ओर ज्यादा तक्रीब हो जाया तो एक इसको स्टीम देते हैं आप एक इस दिन मेरे आस्रम नहों मらइट पर सब्सक्राइब आगे के मेरे की मरे कशाओ की रोगी थी क्योंकि मेरी द्वाईयों के नियम है कि मेरी द्वाईयों मेरे आस्रम के लावा और कहीं नी बंगती और जो द्वाईयों बनाई जाती है यह सोगे का काम करती है जड़ी बूटियों है इन जड़ी बूटियों से जो द्वाईयों बनाई जाती है हर एक रोग को तो ऐसे खत्म करती हैं जैसे कूरे करकट के डेर को मार्चिस की तिली खत्म करती है। जदि आपने गराई में देखना है तो आप यूटूब पे जाए स्वास्त बचार सांकृति चैनल देखें। और उसमें देखें कैसे कैसे रोगी मेरे पास आ रहा है और कैसे टीक होके जा रहा है। आज मुझे इस बात की कुछी है कि स्वास्त बचार एक मात्र ऐसा असरमा जिसका पूरे संसार्स में किसी से मुकाबला नहीं है। अनलों की स्वास्त बचार में कि पारव के तल्वह से शिर्क्वाव तक जितने भी रोग हैं पांच सेकिंड के नदर बता दिए जाते हैं आघि परिक्षुन में कि आपको इस अंक में यह रोग हैं.. ऑर दवाईय ने खाएंगे। प्रेज करें ढाय मिले गानल, प्रेज बत बियां। कि फ्रेज मीरी न चीनिए को प्रेम करम पानी न प्रेत की की παर उसने Anh कुछ नि भाएं, न को प्रेत की यह क्यों थाओं। न थांगी गविता जूंगल कर लिंगे न तो जाके रोगों से मुक्ति मिलती है। जी बिल्कुल बाके अधिक जानकारी के लिए आप टीवी स्क्रीन पर दिखाए जाए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं संपर्क करने का समय है सुबह 10 बजे से शाम 5 बजे तक गुरुजी यहां पॉलर हमारे साथ जोड़ गया है इन से बात करते हैं हलो जी नमस्कार अपना नाम बताएए कहां से बात कर रहे हैं ह। याफ इन मेन वरिफेश अमें यूपी बात कर रहा हूं जी प्राशन कीजी गुरुजी सुन रहे हैं आपको मु झेवा हो ओनू लगा हुई हू़, लिगा समा इडेस्न जिए। मुझन मुझ को छश्मा लगा हुई। मुझन मुझ पूतरेगा हूई तो ऊनौ लगा हुई, जिए Chelsea मुझन लगा हुई। जियू जए छश्मा लगा हुए। और पैदा होने के बाद में ठंडी चीज़ों का प्रयोग ज्यादा करते हैं चस्मा जरूर लगेगा यह चस्मा लगता है जब आपका नजला परदे के आगे जमा हो जाता है बदल सा चाह जाता है तो चस्मा के नंबर दिन पर दिन बढ़ता है आज स्वास्त बचार ने सिद्ध कर दिया के आंदे को दिखाना बहरे को सुनाना गुंगे से बुलाना बांच से संतान उत्पती कुराना नमर्द को मर्द बनाना अन्होनी को होनी करके दिखाना यहां पर कोई भी बमारी ऐसी नहीं है जिसका लाजनी है मां गहतरी के किर्पा से यहां पर जो भी किसी किस्व के रोगी आया है, सब को रोगों से मुक्ति मिली है, परांथू इसका निखम है, कि आउटों के लिए सूटी सूट पैणना अनिवारिया है, जो आउट पैंट पैंती है या सारी बांती है, उसको मैं द्वाई नहीं देत ज़े पहने पेंड कुमीच पहने तब दो दिए जाती है और जो मेरी निव मानता परेज करता उसको दो दो दी जाती है मेरा निव है कि नारी परिक्ष्ण में पःर के तलोग के लेके सिर्के बाल तक जितने भी रोग हैं उनकी सब की द्वाइब कठी देनी हैं, किसी एक रोप की द्वाइब ही देते हैं. गुरुजी, हाई कॉलर हमार साथ कॉलर चुड़ गए, इन से बात करते हैं. जी, गैस की प्रॉब्रम रहती है, गुरुजी, देखे पहले मेरी बाद बड़ी गाहर से सुनना, जब आप प्राउंठा भिश्कुर नमकीन पैप्सी लिंका पीएंगे, खाना खाते समय पानी ने पीएंगे, तो आपको संसार में गैस से कोई नी शुड़ा सकता. मेरी द्वाइयों में खाना खाने के साथ दो गलास गर्म पानी ल्शन प्या जदर के रशू यूद्र काला नमकाली मिर्च मिर्च मिलाके पीन inert आतीय वस्यका है, खाना खाने में पानी पीने में एक घंटा लगाना आतीय वस्यका इक दिन का खाना 10 से 12 के अंदर, रातिरे सब्सक्राइब करने का समय है सुबह 10 बजी से शाम 5 बजी तक गुरुजी यहां वक्तों चला एक चोटी से ब्रेक का दर्श को आप कहीं मज जाएगा देखते रहें स्वस्त विचार ब्रेक के बाद एक बर फिर से आप सभी का स्वागत है आप ही के पसंदिदा कारेकरम स्वस्त विचार में गुरुजी हाई को और कॉलर जुड़ गए इनसे बात करते हैं हलो जी नमस्कार अपना नाम बताईए कहां से बात कर रहें आप ग्रशा आपने अपने बद्द होना जाए नाम अच रहां जी अध्यान पत्री का लाज तीबी के माद्याम से नहीं होता है उसके लिए आश्रम आपड़ता है जिसन आश्रम आएंगे नाडी पिल्शिर करेंगे नाडी पिल्शिर में जो जो भी आपकी बारिएं seventeen प्रांतु आस्रम आने का नियम है कि जिस दिन आपने आना है बुद बार नी होना चाहिए बुद बार चोड़कर गुरु बार से लेकर मंगल बार के बीच में राद 10 वह तक खा पी के दातन उडा करके बड़ी लाइची मूं में रख के चूछते रहें वह उसके बार नाड़ी परिक्षण करेंगा नारी परिक्षण में पैर के तर्वों से सिर अप्रिक्षण बाल सब द्वायों दी जाएंगे अर इन द्वायों खाएंगे तो उसके बाद आपकी पत्त्री दिन भूगने राते चोगने कटेगी एक मिनने में चाहे आपकी 15 मिलिग्राम की चाहे 30 की चाहे 50 की साफ हो जाएगे इसी भी शंका के लिए आप टीवी च्किन पर दिखा जाए नंबर पर संपर्थ कर सकते हैं गुरुजी यहां एक और कॉलर चुण गए इनसे बात करते हैं हलो जी नमस्कार अपना नाम बताईए कहां से बात कर रहें आप आम है याना को आप कर लिए जी प्राशन कीजिए आ इसे मासिक धर्म फट जाए तो यूट्रिस में और ट्यूबों में इसके सिष्ट बंग जाते हैं यूट्रिस में रुकेगा और ट्यूबों में रुखा को सिष्ट है इसकब चार पूरे सिंसार में मेरिकल साइंस में तो चीरफार का है आर्यो बेज होमोपैथिक रुनानी निकाल दे नहीं, निकलती है, मेरे पास हर मीनने शै और शडी में ओर्ते लिल्य को 200 से 300 को आती हैं, बोमीनन किसी को यह था कहने में अं ladies ऑर शहरे को अंवती हैो जुआती है. यदी आपने इसको गहराई में देखना है. तो स्वास्तविचार मंदर के नाम से स्वास्तविचार मंदर 2 लिखें आर इसमें देखें के कैंसर के किड्नी के रसॉली के कितने रोगी ठीक हैं और उन ने अपनी इच्छा से इंटर्वीवी दिये उन Subscribe आपकी रसॉली के भीमाधी बूरतरह से ठीक हो सकती है लेकिन उसके पर दिखा जाए नंबर पर संपर्थ कर सकते हैं गुरू जी हाँ एक और कॉलर जोड़ गया है इन से बात करते हैं हलो हलो जी नमस्कार अब नाम बताईए कहां से बात कर रहें आप ली मैं रियाना से उन्हाओं के पास से बात कर रहा हूं जी प्रशन कीजिए गुरू जी जी देखिये जब आप सुक्का खाना खाएंगे खाना खाते समय पानी पीएंगे और चाय चीन्नी पे ज्यादा जो रखेंगे पैशी लिम्के पे जो रखेंगे तो कम ये दिन दूगने राते चोगनी बढ़ेगी आप ऐसा करें बुद बार छोड़कर गुरू बार से ले नाडी करूंगा नाडी करूंगा बिजा जो द्वाइंगे जो भाई आपको खाने के पीने के दी जाएंगे और सांको सारे तीन बजे जब आइको प्रेसर करेंगे तो दूसरे दीन आपको पेट में किसी किसी कभज नि रह गए अपका नॉर्मल पेट साफ होना सुरू हो बताएगे नियम करेगा प्रेज रखेगा तो 15 जिन में आपको कम से कम 70-80% आपके कब्ज में परिवर्तन आ जाएगा एक मीनने में आपकी हमेशा के लिए जब तक आप बहुत प्रेज नहीं करेंगे आपको कब्ज नहीं होगी गुरुजी यहाँ पर हमारे साथ एक और कॉलर जोड़े इन से बात करते हैं हलो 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 जी नमस्कार अपना नाम बताएए कहां से बात कर रहें आप विशाल बात कर रहा हूं जी प्रेशन कीजिए गुरुजी सुन रहे हैं आपको गुरु जी मेरे दांट मे Christians से यही जी और देको ड़ाता है देखो गटा जब तक मिआ आपका नारी प्रिक्ष्ण होगा मैं आपको ठीक नहीं हो सकता है नारीप्रिक्ष्ण में जो आपके फेफिरंगे अंदर रहस है लेवर पूरा काम नहीं करता, पेट पूरा साप नहीं होता, पहले इसकी जड़ पकड़ी जाएगी, आपने कौन सी गलती किसकी वज़ा से रोग बढ़ा है, वो द्वाइय दी जाएगी, यह द्वाइय नियम से खाते हैं, प्रेज करते हैं, तो आपको एक मिलने से इस रोग नावन सामने रहेगा, सपना रह जागा, कभी मैस रोग कर रोगी था, जी, बिलकुल, बाकिया दिक्शानकारी के लिए, आप टीवी स्कीन पर दिखाए जारे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, गुरुजी, आप देप्रेशन को लेकर चर्चा चल रही है, मेरे एक सवाल है आप से कि अगर डिप्रेशन का पेशेंट, अगर स्वास विचार आश्रम आता है, तो वो कितने ताइम में ठीक हो पाता है, और यहां किस प्रतार के दवाईया उनके लिए मौजूद हैं, थिक्शान के मरीज को जो दवाईया दी जाती हैं, खाने के मियां, पीने की और सि अगर से आई, और उसको नींद लीए वोगे पूरे छे मिनने हो गए थे दिन रात उसको नीद आती नहीं यहां तक कि जो नीद की गोलिया दी जाती है कंपोज, दस गोलिया खाके भी उसको नीद नहीं आए प्रांतु यह नारी प्रिश्न करने के बाद यब उसको तो तीन बज़े जब एको प्रेसर का ट्राम आया तो उसको उठा करना पड़ा तो मैंने पूछा कि आप तो कहते है मुझे छे मिनने होगे नीद नी आती है कैते ही मुझे पत्ता नहीं लगा जब आपने आंख में नाक में ड़ाई डाड़ी तो उसके बाद सीर के अंदर स जुन जनात हुआ कि पतना की बजन उतर गया और मुझे बहुत जादा रहत मिली है अब मैं सोच रहा हुँ कि मुझे जितना सोना दिया जाए मैं उतना ही ज्यादा लूँगी मैंने का अब एको प्रेसर को लो उसके बाद अननद लो जो मरजी करो अब आपको हर रोज कम से आठ से दस गंटे सोना पड़ेगा तब आपकी पिछली नीद पूरी होगी अब जब भी फोन आता है साम को चार वे तो एक बात कहते है कि सौमी जी आपने मुझे जीने का रास्ता सखा गया जी आज तक मैं जिस भी हकीम के पास गई जिस डॉक्टर के पास गई जिस बैद जैसे किसी नदी बांद बंद के उसके गेट बंद करने और पानी रुक जाता है ऐसे मेरे को भ्यंकर नीद आ रही है और आप भी आप जो बोल रहे हैं मुझे पूरी समझनी आ रहे है नीद में तो मैंने का कि कोई बात नहीं एको प्रेसर के बाद एखना जब एको प्रेस कि मैं पतर ही काउन सी जगा पर चली गई जिसने मेरा खाना पीना सोना हराम कर दिया जी बिल्कुल ना तो मुझे खाना चल रखता था ना कि इसा आश्रम है जहां हर एक बिमारी का इलाज संभव है अगर आप डिप्रेशन जैसी गंबीर बिमारी से घिरेवे हैं और चाहत काहां से बात कर्रें है जी प्राषन कीजे गुरुजी सुन रहे हैं आपको हमारे बच्चे नहीं है मारी गड़ी ती ता सिब बड़ी दभा खाती हूं घृता है जी तो यह तो आपको दो नहीं तो रहाइगा जाना जी आपको को दौए जाए जाए にょ आपके आदमी कमी होगी तो इसको दौाई दी जाएगी और यदि आप दौाई नियम से लेते हैं परेज करते हैं तो छे मिन्ने में आपकी गोद भर जाएगी आप ऐसे हजारों मेरे इंटर्व्यू है जिनको डाक्टरों ने हकीमों ने सब ने हाथ खड़े कर दे कि आप संत जाएगी और स्वस्त विचार में जाकर आप विचार को आप संतान यह मिली है जी बिल्कुल और जब उनने उसका नरिक्षिन किया और डियन ने टेस्ट किया तो उनका दोनों का खोन मिला बच्चे के अंदर तो उन्होंने अपनी थेओरी को आज सभिकार किया केते हमारे पास तो ऐसा लाज नहीं है उनके पास लाज है इसके हम कहने सकते हैं जी बिल्कुल अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी गोद में नन्ने मुने नौनिहां खेले तो उसके लिए आपको आश्रमाना होगा क्योंकि आपको मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि गुरु जी ने अ और दर्श को आप से मी बेचाहूंगी इजाज़त नमस्कार